नमस्कार 2014 में चुनाओ के समय प्रधानमंत्री मोदी जी ने पाँच बड़े मुद्दे देश को वादे किये थे कि अगर उनकी सरकार बनेगी तो उन पाँच मुद्दों को वो लागू करेंगे लगबग चार सार होने जा रहे हैं और वो पाँच मुद्दे पूरे देश को मालूम है और जानकारी है पर उन पाँच मुद्दों को आज मैं फिर दोरा देता हूँ एक तो उन्होंने वादा किया था कि नौकरियां हरวर्ष वो 2 करोड नौकरियां हर वर्ष देंगे उन्होंने कहा था कि किसानों के लिए उनको रहात के लिए MSP को 50% दी उनके दाम से जाधा करेंगे डेड लाक रुपे, पंद्रा लाक रुपे, आम आदमी के खाते में भेजेंगे, ब्रश्टा चार के बिरे में उन्होंने कई बड़ी-बड़ी बाते करी थी, और पांचवा जो था, वो security, border security हो, चीन के खिलाफ हो, पाकिस्तान के खिलाफ हो, कड़े कदम उठाएंगे. आज हमारी जो प्रेस कॉंφरिंस है वो किसानों के बारे में है नौकरियों के बारे में आप स्वैं सब कुछ जानते ही है कि दो करोल नौकरिया तो छोड़िये कि कली अगबार में छपे हैं कि देर करोल से ज्यादा अनौगनाई सец्टर में नौकरियां लोगों की छूटी हैं इनके पॉलिसी के वज़े से 15 लाक खाते में जाने की जहां तक सवाल थे वो तो भारते जंता पार्टी के राष्ट अध्यक्ष ने स्वेम कहे दिया कि जुमला था ब्रश्टा चार के बारे में जिन्होंने कहा था कि मैं चौकीदारी करू राष्ट अध्यक्ष से लेके मुख्यमंत्रियों तक मंत्रियों तक केंडर मंत्रियों तक पदिकारियों पर इतने आरोप कागजी सबूत पेश किये गये हैं पर चौकीदार ने अपना मुँ अभी तक उस पर खोला नहीं है जहां तक पाकिस्तान और चीन के बारे में था आज ही अगबारों में चपा है कि सीजवाय जितने आज इंटूशन्स चीन में हो रहे हैं वो बहुत ही खतरनाक हैं पाकिस्तान ने जितने सीजवायर वायलेशन इन साड़े तीन सालों में किये हैं और जितने आतंकी हमले मिलिटरी इस्टैबलिश्मेंट्स में हुए हैं इतिहास में इतने नहीं हुए हैं. परंतु आज जैसे मैंने पहले कहा चर्चा किसानों के बारे में होगी. क्योंकि 70 फीजदी किसान, इस देश में 70 फीजदी लोग गाउं में रहते हैं और किसान का काम करते हैं. रीड की हड़ी इस देश की कोई अगर है तो किसान है। पर रोज़ाना अख़बारों में तेलीजिन चैनलों पर हम क्या देखते हैं। केндर में तो भारती जनता पार्टी की हकूमत है ही। प्रंतु जहां जहां इनके राजियों तक में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है, मद्रप्रदेश में देखिए किसानों के साथ क्या जुल्म बरसाय जा रहा है, गोलिया कहीं, कहीं उन पर गोलिया चलाई जाती हैं, तो कहीं उनके कपड़े उटार के उनको पीटने का काम करते हैं, राजिस्थान में देखिए, महराष्ट में सबसे ज़्यादा अगर फार्मर्स यूसाइट कहीं हो रहे हैं, तो महराष्ट के अंदर हो रहे हैं, जहारखण में देखिए, जहारखण में गोलियां किसानों पे चलाई जा रही हैं, उत्तर पदेश में हाल में हमने देखा कि किस तरह किसान मजबूत होकर मजबूर होकर अपने आलू की फसलें सरकारी बिल्डिंगों पर विदान सभा तक फेक के चले आ रहे हैं इसके कुछ आकड़े जो हमारे सामने आये हैं एक्जिकल्चरल ग्रोथ जो हमारे पास हाल में आकड़े जो आये हैं दस साल में जब तक UPA सत्ता में थी तो एवरिज जो ग्रोथ था किसानों का अग्रिकल्चर का वो चार फीज दी था और अगर इस अक्टूबर दोहजार सत्रा में जो रिपोर्ट आई है CSA की उसमें पश्रूप से उससे आधा वन पॉइंट नाइन परसेंट ग्रोथ एवरिकल्चर में देश में हो रही है MSP की बात प्रधान मंत्री जी ने कहां कहां भाशन और पूरे हर जन्पद में जहां जहां भाशन किया तो किसानों के बारे में उन्होंने कहा कि हमारी सरकार जबाएगी तो जो भी आपका खर्चा होगा किसान का फसल जमाने में तो पचास फीजदी उससे जादा बढ़ा कर हम MSP देंगे और ये पेज 44 में उनके मैनिफेस्टों में जो भारतिय जन्ता पाटी ने मैनिफेस्टों में पेज नंबर 44 पर किसानों के हक की बात लिखी थी वादा जो किया था आज देश देख रहा है कि MSP कहीं 10 रुपे बढ़ती है तो कहीं 20 रुपे बढ़ती है और उस दाम के बारे में प्रधान मंत्री जी आज कहीं भी चर्चा नहीं कर रहे हैं परंतु एक नहीं उन्होंने इलेक्शन जैसे नजदीक आने लग गए हैं 19 के अब वो बताते हैं कि किसानों का इंकम हम डबल कर देंगे 2022 बाइस है तो मैं प्रधान मंत्री जी से पूछना चाहता हूं जब किसानों के इंपुट इतने जादा बढ़ते जा रहे हैं हाल में आपने देखा कि डीजल दिल्ली में जो डीजल खेती में ट्रैक्टर हो पंपिंग सेट हो डीजल का कितना बड़ा काम होता है उसका रेट साथ रुपे ले साथ दिसम्लव च्छाचछ रुपया तो सिर्फ डीजल का दाम हो गया है और इस वर्ष में टैक्सिस के माधियम से सरकार वन पॉइंट सिक्स लाक करोर रुपीज कमारी है जो आम किसान और आम आदमी के देश का है इन साड़े तीन सालों में सिर्फ पेट किसानों को दिया जाता है आम आदमी को दे जाया जाता है मध्यमवर के लोगों को क्यों नहीं ये बेनिफिट पास्वान किया जा रहा है दूसरी चीज किसान और आम दिनी की बात करते हैं रूरल वेजिस की बात की जाती है 2013 में जब हमारी सरकार थी तो रूरल वेजिस उस वर्ष में 17.6% का ग्रोथ हुआ था रूरल वेजिस में और इस वर्ष कितना ग्रोथ रूरल वेजिस में हुआ है 6.6% फीजदी ही सिर्फ ग्रोथ हुई है फार्म लोन वेवर की किसानों का लोन माफ करेंगे हम तो तमाम स्टेटों ने लोन वेव करने की बात करी फार्मों किसानों को लोन माफ करने की बात कही गई और उत्तर प्रदेश में आपने देखा कि जहां उत्तर प्रदेश में एक मुद्दा भारत जन्ता पार्टी ने बनाया और उत्तर प्रदेश में लोगों को एक-एक पैसे का सर्टिफिकेट मिला है इस चीज़ को आपने बहुत तरीके से और देश में दिखाया हमारी सत्ता जब थी तो सततर हजार करोड रुपया हमने किसानों का लोन माफ किया था और आम छोटे से लेके बड़े किसान सब को फायदा पहुचा था और एक जटके में जितना लोन था उसको खतम किया गिए केंदर सरकार ने राहुल गांदी जी ने किसानों की लड़ाई हमेशा लड़ी है किसानों के लोन को लेकर हमेशा सरकार को घेरने की कोशिश की है लोन माफ करने की बात छोड़िये किसानों का एक रुपया केंदर सरकार ने माफ नहीं किया परन्तु एक लाग तीस जार से जादा करोड रुपे बड़े उद्योग पतियों का माफ करने का काम किया है तीन सालों में दर्दाख फिगर है बड़े गंबीरता थे उदासी से मैं ये फिगर आपके सामने पेश करना चाहता हूँ पिछले तीन सालों में 38,000 किसानों ने आत्मा हत्या की है 35 किसान रोजाना आत्मा हत्या इस सरकार में कर रहे हैं और जो आत्मा हत्याओं की जो आकणे हैं अगर उनको देखें दिल को जजोड देने वाले आकणे हैं 45 फीजदी 45 फीजदी में आत्मा हत्या किसानों की इस सरकार में बड़ी है तो रूरल डिस्ट्रेस जिसको बोलते हैं ग्रामीन अंचलों में किसान कितना परेशान है किसान में जो मजदूरी करता है उसको कितनी तरीके से इंपैक्ट पड़ा है अगर इन सब चीज़ों को देखा जाए तो किसानों की बात करने वाली ये सरकार अगर बीमा जो इन्होंने फसल योजना बीमा की जो आकड़े सरकार ने बोले दिये थे उसमें कुछ चंद बड़े बड़े प्लेयर्स को ही उसका फाइदा हुआ है आम गरीब और छोटे किसानों का इसका कोई मतलब नहीं हुआ है चार साल चले गए हैं किसानों तक कोई भी राहत इस सरकार ने नहीं कई एक साल इलेक्शन के लिए बचे हैं हम फिर से प्रदान मंतरी जी को कहेंगे कि इस बज़िट में किसानों के लिए बड़े कदम उठाने की जुरूत है और इस लड़ाई को हम लड़ते रहेंगे और जब तक राहत किसानों को नहीं मिलेगा कॉंग्रिस की आवाज कॉंग्रास का साथ किसानों के हग के लिए बना रहे हैं कि आप कुछ पूछना है कि देखिए रीटेल की आपने बात करी और आपने एवडियाई की बात की आप सब को सपष्ट याद रहुआ होगा कि लोगसभा राजसभा से लेकर किस तरह के भाषण भारत जनता पार्टी के नेताओं ने दिये थे और प्रधान मंत्री जी ने दिये थे ये जो एवडियाई हुआ है ये कॉंग्रिस पार्टी के जमाने में हमने एवडियाई देश में लागू करने की बात की थी परंतु उसमें तमाम clause किये थे जिससे देश को फाइदा हो और देश में जो raw material है उसका फाइदा हो और तमाम हमने उसमें guarantees लगाई थी कि हिंदुस्तान के लोगों को उसका फाइदा रहे परंतु उससे पहले मैं आपको एक clip दिखाना चाहूंगा FDI के बारे में मैं हराओं तो जान में उसकी क्या कवर है कि सब्सक्राइब कर दो चोटे कापारी हैं मेरी बात को सुझे उन्होंने अब क्यों वारे सिराणा के कापारी है और विलेशनों को FTA को हिंदुस्तान में रिटेर के लिए पर्भी देने का अज फैस्टा कर दिया अगरे रिटेर के दस्षत पतिशत इस प्रता का मार्केट शूरूगा तो आपने एक चहरा देखा प्रधानमंत्री जी का जब विपक्ष में थे और आज एक चहरा आज आपने देखा है FDI में जब हमने लागू FDI में लागू किया था तो इसमें हमने सेफगार्ड किये थे और अगर सिंगल रिटेल में आप देखा होगा 30% हमने कंपल्सरी ये लखा था कि रौ मटीरियल देश में खरीदना पड़ेगा कि 30% अगर गुजोबी सिंगल रिटेल में FDI वाला आएगा तो उसको तदकाल 30% रौ मटीरियल हिंदुस्तान से ही खरीदना पड़ेगा हमने ये लागू किया था उसका विरोधिस सरकार ने किया था प्रधान मंत्री जी का आपने अभी क्लिप स्वेम सुना आज प्रधान मंत्री जी ने FDI में वो जो क्लॉज 30% जो रौ मटीरियल हिंदुस्तान से लेना था उसको भी रद कर दिया है तो क्या यही मेक इन इंडिया है क्या इसी से मेक इन इंडिया होगा क्या इसी से फाइदा यहां जो प्रदक्शन समानों का होता है उसको लिया जाएगा तो किस मेकिन इंडिया की बात प्रदानमंत्री करते हैं दोरे चेहरे विपक्ष में जब रहें तो कुछ और सत्ता में आए तो कुछ और देश की जनता को बताएं कि दिक्कते इस देश की क्या है जब विपक्ष में रहें और उन दिक्कतों को बढ़ाने का काम करें उनी ला रही है एर इंडिया की बात जैसे आपने पूछी हम जब सत्ता में थे हमने उस समय भी रूल पास किया था कि फॉरन एलाइन्स को आने के लिए फॉर्टी नाइन परसेंट एफडिया हम लागू करते हैं परन्तु नैशनल कैरियर नैशनल कैरियर को इस कानून में हमने नह एर इंडिया को अलग रखा था कि इसको हिंदुस्तान के लोगों को ही चलाना चाहिए आज उन्होंने कैसा कानून पास किया कि वो फॉर्टी नाइन परसेंट भी इंटरनेशनल बाहर का आदमी आके फॉर्टी नाइन परसेंट एफडिया एर इंडिया में कर सकता है जबक लोग इस देश के उसमें नौकरिया करते हैं अपने बच्चों को पोच्टते हैं घर अपना चलाते हैं और अगर उनको एफडिया नैशनल कैरियर में लाना चाहिए तो उसमें तमाम और तरीके हैं उसमें बांड हो सकते हैं इक्विटी हो सकती है उसमें और पॉरन इंवे जाते हैं जो हिंदुस्तान के लोग वहां नौक्रियां कर रहें उनका क्या होगा तो क्या ये एक और मेक और इंडिया का नया कोई पहलू कि नैशनल कैरियर को भी अब विदेश को देना चाहते हैं विपक्ष में रहें तो कुछ और भाशन पक्ष में आए तो देश जहां हि हिंदुस्ताल के प्रड्यूस को समाप करने के कानून लाते हैं तो ये मेक इन इंडिया कौन से मेक इन इंडिया की बात कर रहे हैं देखिए इलेक्शन 2019 में हर पार्टी इलेक्शन से पहले अपने संगठन को अपने लोगों को और अपनी बातों को मजबूती देना चाहता है जब इलेक्शन आएंगे कहीं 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 प्रांतों में हम समझोते में हैं और कहीं कहीं जब इलेक्शन आएगा जो हमारे सेम आइडियोलिजी के सोच और विचारधारा के होंगे उनसे हम बातचीत करेंगे तो अभी उस पर कोई टिपनी करना या कहना मैं समझ सकता हूँ बहुत जल्दी बाजी होगी केंद सरकार ने इन साड़े तीन सालों में कितना वैट घटाया केंद सरकार हर वर्ष जब हर वर्ष सरकारी कोश के लिए एक Central Government के Taxes बढ़ाते रहे हैं बाते स्टेट पे कह देनी बहुत असान है बड़े भाशन देते हैं प्रदान मंत्री जी हम 16 राज्य में हैं कि 18 राज्य में राज्य भी उनके केंदर भी उनका तो क्यों नहीं कानून बनाके वैट रिड्यूस कर देते हैं सेंटर में भी सेंटर में उन्होंने कोई इस तरह की धर्मेंद प्रदान जी ने कुछ पहल की है कि चिठी तो लिग देते हैं पर केंदर सरकार ने उसमें कौन सा बड़ा कद कारों को हुआ है कि जी आप एक पहला सवाल दे दूना मैं आपको पहला एक सवाल कर दूं कि दो अलग अलग टॉपिक है ना जो आपने सुप्रीम कौर्ट के आदेश के बारे में किया पूरी जानकारी मेरे पास अभी नहीं है परन्तु कोई भी कानून या कोई भी आउर्डर सिक समुदाय को उनको पूरी जानकारी और पूरी इंक्वाइरी करने के लिए कोई इस तरह का जाच होती है तो कॉंग्रिस उसका हमेशा समर्थन करेगा और सिक विरादरी पे अगर कोई भी उत्पीड़न हुआ है उसकी जाच होनी चाहिए और अगर कोई भी कार किसी ने भी उस पे गलती की है तो उसको सजा अविशक में लिए इस बियान को मैंने मैंने ना सुना है ना पढ़ा है मैं इसकी पूरी जानकारी लेके तभी इस पे कुछ कहता हूं किस तरह का फैसला है परंतु अगर सरकार कोट का मसला है अगर कोट ने ये कहा है कि सरकार को जवाब देना चाहिए हम इस पूरी चीज़ की जाच करेंगे सरकार किस तरह का उस पर जवाब देती है इसके जानकारी के देने पार हम अपनी बात अवश्य रखेंगे कल किसने देखा है तरपार्थी जी आज जो हो रहा है आज जो हो रहा है उसकी जानकारी आप ज़रा विस्तरुच जानकारी ले लीजिए जी डेपी ग्रोथ जो है चार साल में सबसे कमी पर है साड़े छे तो इस वर्ष है और अगर यश्वन सिना को जाना जाए और तमाम एकॉनिस्ट को जाना जाए पुराने आकड़े से अगर जोड़ा जाता तो वो साड़े चार होता अगर आप इंफलेशन की बात देखें तो जादा इंफलेशन इन पंदरा महीनों में इंफलेशन जारी है अगर फ्रेश इंवेश्मेंट देखा जाए नए जो पैसे लगा रहे हैं देश के लोग तो तेरा साल के लो पर है तेरा साल में इतने कम कम फ्रेश इंवेश्मेंट नहीं हुए हैं क्रेडिट ग्रोथ जो है वो 63 साल के लो पर है बैंक से जो क्रेडिट ग्रोथ होती है 63 सालों में सबसे कम पर है और फिस्कल डेफिसिट को अगर देखा जाए तो वो भी इस बार पूरा कंट्रोल के बाहर है और 8 सालों में पहले बार देखने को मिल रहा है जो हालात जिस बरबादी की स्थिट पर हमारी अर्थ विवस्ता है ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये सरकारी आकड़े कह रहे है ये तो 2014 में हमने ये भी सुना था जैसे मैंने कहा कि आपके खाते में 15 लाक आ जाएगा तो कल किसम ने देखा है आये क पंदरा लाक आपके कहते में we were open to any kind of inquiry the government has set up inquiries but this perception battle that the bjp had built up about corruption against the Congress government is falling, is hitting them smack right on their face. We saw that evidently being played out in the 2G scam, which was a make-believe scam which the BJP took to the whole country. And it is astonishing that the people who took this figure, be it politicians or bureaucrats, that no action has been taken against them. We have seen that now in the विप चॉपर स्काम, this is exactly what we have come to know, the country has come to know, that the BGP continues to play out false perceptions about the Congress Party, but in the end, truth shall prevail. But I would like to add, why is that the BGP is not taking action against, when there is adequate proof against the BJP president's son? Why do we see no action being taken against the chief ministers of Madhya Pradesh, the chief ministers of Chhattisgarh, the chief ministers of Rajasthan, cabinet ministers, other functionaries of the BJP? Why is it that in three and a half years that the prime minister has not spoken once or about the GSPC, what happened in Gujarat, the 20,000 scam in the GSPC in Gujarat? Why is it that the prime minister has not even opened his mouth once about the corruption which directly touches him and the people extremely close to him? meaning, yag yeh to koi bhi kar saktahe, yag ho kar raha hai to isma hai, हमें इस पे कहने की क्या टिपनी करने की क्या जूरूत है? जे? ने यग कर रहे हैं पर इस देश के जो लोग जिनको उन्होंने इतने सपने दिखाये थे, इतने जुमले दिखाये थे, इतने जो वादे किये थे, अगर उनको ही पूरा कर देते, तो स्वेम भगवान उनको आशरवात दे दे दिये होते, पर किसानों से, गरीबों से, इस देश के नौजवानों से, आम वरिदादमियों से, हमारे मध्यमवर के लोगों से, छोटे वेपारियों से, सब को उत्पीरत करके, साड़े तीन सालों में, जो श्राप, आम और किसान और नौजवान ने दिया है, भगवान भी इनको माफ नहीं करें, सेनाम ने कहा है कि 2020 में 137 पाटिसानी सहीन को उनों माझ ज़ेबों, देखिए मैं आकडों में जाता नहीं हूँ, जो हालात कितने जवान हमारे रोज शहीद हो रहे हैं, इसके बारे में क्या मैं आपको आकड़े पेश करूँ क्या, क्या ये कोई आकड़े पेश करने के लिए कितने जवान हमारे रोजाना शहीद हो रहे हैं, रोजाना इस देश में हमला पाकिस्तान की तरफ से होता है, और क सरकार ने उसी ISI को जाच करने के लिए इस देश में बुलाया और आप बात करते हैं कि हमने इतने आतंकियों को मार दिया शरम की बात है और क्या यही 56 का सीना है कि पाकिस्तान रोज चड़कर हमारे नौजवानों को हमारे सिविलिंस को और हमारे जवानों को रोज शहीद करत है और हमारे बात करते हैं कि बात करते हैं आप करते हैं को बाते हैं